जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? फिर से स्वागत है एक नया वीडियो में। I hope you are all well and I am very fine too. दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों का साथ एक फैब्रिक काटने वाला जो एरो काट डिटेक्टिव ब्रांड का एरो काट छोटा कटिंग मशीन होता है जो 125 mm का ब्लेड है, और ये UNBOXING करके आप लोगों का साथ इस वीडियो के माध्यम से मैं दिखाऊंगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले जो मेरा चैनल पे पहला बार है वो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और जो ऑलरेडी सब्सक्राइब कर चुके हैं उसके लिए thank you so much. Hey guys, welcome back to the FM fashion. मैं हूं आपका होस्ट आपका दोस्त उमर फारूक। आप देख रहे हैं YouTube channel FM fashion ETC knowledge. तो चलिए ज्यादा देर न करें, इस वीडियो को शुरू करते हैं और इस मशीन को UNBOXING करके आप लोगों का साथ शेयर कर देते हैं।
सो गाइस, इस मशीन को 12 नंबर कैंची से मेरा मास्टर बाप्पा, मिस्टर बाप्पा 12 नंबर कैंची से इस मशीन को UNBOXING करने के लिए रैप को काटा है, सेलो टेप को काटा है और इसको ओपनिंग कर रहे हैं। थर्मोकूल से लपटा हुआ है, एक मैनुअल गाइड्स ऊपर दिया हुआ है। आप देख सकते हैं टोटली इंडियन ब्रांड का मशीन है, डिटेक्टिव का एरो काट मशीन है। और इसका साथ जो मैनुअल गाइड्स दिया है, इस मशीन को कैसा खोला जाता है, कैसा फिटिंग किया जाता है, और ये जो मैनुअल गाइड्स है ये तो कोई देखता ही नहीं है मेरा हिसाब से, मैं भी तो कभी देखता नहीं है, लेकिन वीडियो बनाने के लिए आपको दिखाने के लिए इसको दिखाना पड़ता है। पूरा इसमें सब कुछ बना हुआ है, कैसा खोलना है, कौन सा चीज़ का क्या है, डिस्क्रिप्शन वगैरह सब कुछ इसमें लिखा हुआ है। तो इसका साथ में जो चीज़ मिला है वो दिखा देता हूँ। दो कार्बन मिला है, दो एलेंकी पाना मिला है और एक ब्लेड खोलने के लिए एक चाबी मिला है। और ये प्लास्टिक रैप से पूरा लिपटा हुआ है मशीन। अभी थर्मोकोल का अंदर से निकाला और प्लास्टिक रैप को हटा के देखते हैं भाई, क्रीम कलर और रेड कलर का कॉम्बिनेशन है, मस्त दिखता है। और इसका जो हैंडल है वो ब्लैक कलर का है और इसका जो पावदान है वो सिल्वर कलर का स्टील टाइप का दिखता है, लेकिन वो स्टील का नहीं है, वो मेटल का है। ज़्यादा प्रेशर पड़ने में या हाथ से गिर जाने में वो जो पावदान है वो टूट जाता है, यानी कास्टिंग टाइप का है। और ये धार लगाने वाला पत्थर जो गैलेंडर जिसको बोलता है, ये इसको प्रेस करेगा तो धार हो जाता है। और बटन भी देख लिया आप। और इसमें जो वायर दिया है पहले से अभी सुधार हो गया है। पहला 2 मीटर वायर देता था, अभी शायद 3 मीटर दे रहा है, देख के माल-, मालूम पड़ रहा है। तो इसको मैं मेजरमेंट करके दिखाता हूँ कितना वायर दिया है इसमें। और इस पूरा मशीन को UNBOXING करने के लिए मेरे को जो हेल्प कर रहा है वो मेरा मास्टर है, उसका नाम है बाप्पा गाजी, मिस्टर बाप्पा गाजी। तो दोस्तों वायर को भी नाप के मेरे को दिखा रहे हैं, मैं उसको बोला वायर को नापो, देखो कितना है, नहीं तो हर मशीन में अलग से वायर डालना पड़ता है लंबा करने के लिए। तो इसमें जो वायर दिया है वो है तीन वर्ल्ड, यानी कि छत्तीस इंच का एक वर्ल्ड होता है, यानी कि उनतालीस इंच में मीटर होता है। तीन मीटर वायर भी नहीं है, तीन वर्ल्ड वायर दिया है इसमें। तो इसके नीचे आप देख सकते हैं इसका जो पहिया है मस्त स्टील का है और ये भी लॉन्ग टाइम चलता है अगर जाम नहीं हुआ। इसमें कभी-कभी इसमें थोड़ा साफ सफाई करते रहने का, तेल डालेगा तो और उल्टा कचरा में फंसता है, जाम हो जाता है। तेल नहीं डालने का, इसको कचरा साफ करते रहने का, तो ये स्मूथली चलता है। मस्त है ये मशीन। और ऐसा जो बाज़ार में नॉर्मल मशीन मिलता है उसमें है ना ब्लेड छोटा लगता है, ब्लेड छोटा है और ये प्लास्टिक का एक गार्ड दिया हुआ है, ये गार्ड को हटा के फिर कटिंग करना है। जिसको यूज़ कम है वो इस गार्ड को लगा के रख सकता है, क्योंकि इस गार्ड को लगा के रखेगा तो टेबल के नीचे रहेगा, कभी गलती से पैर वैर पड़ा तो ये पैर वैर कट जाता है। इसके लिए प्लास्टिक का एक गार्ड दिया हुआ है, जैसा कि किसी को लगे नहीं। और कटिंग करने का टाइम इसको खोल के फिर कटिंग कर लेने का। तो आपका सामने ही है, इस मशीन को मैं UNBOXING करके दिखा दिया। और ये मेरे को कितने में पड़ा, जो पहला मैं चार पाँच साल पहला जो डिटेक्टिव का मशीन लिया था वो मेरे को बयालीस सौ पड़ा था, और सेकंड जो मशीन लिया था वो मेरे को पड़ा था पैंतालीस सौ का। और आज जो मैं मैं ये मशीन लेके आया ये पड़ा अड़तालीस सौ, यानी कि पाँच हज़ार में से दो सौ रुपया कम। तो पहला मशीन में जो जान था इस मशीन में उतना जान है ही नहीं, ये चला के थोड़ा महसूस हो रहा है मेरे को। फिर भी अभी क्या करें, मशीन का ज़रूरत है, ख़रीदना तो पड़ेगा। और ये कैलेंडर मेरा मास्टर दिखा रहे कैसा इसको धार लगाया जाता है।
दोस्तों एक बात तो मैंने बताना भूल गया था, ये जो मशीन है इस मशीन को कंपनी का तरफ से या दुकानदार का तरफ से कोई भी वारंटी नहीं है, यानी कि आप खरीद के घर पे लेके गया कुछ ख़राब हो गया तो आपको मिस्त्री से बनवाना पड़ेगा। इसका अंदर एक प्लास्टिक का गियर होता है, मशीन तो चलता है लेकिन ब्लेड नहीं चलता है, उस गियर ख़राब हो जाता है, घिस जाता है। तो वो गियर जो है ना वो फाइबर का है, प्लास्टिक जैसा एक मटेरियल है। आफ्टर मार्केट आपको मिस्त्री बना के देगा सौ डेढ़ सौ में। बाकी इस मशीन मशीन में कोई कमी नहीं है, मैं छः सात आठ साल से चला रहा हूँ, अभी ये तीसरा मशीन है मेरा।
पहला जो मशीन है वो भी चल रहा है, सेकंड में जो लिया वो भी चल रहा है, अभी ये तीसरा नंबर पे ये लेके आया, फिलहाल ये भी चलेगा मेरे को लगता है।
तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही है। आई होप आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा। अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, ज्यादा अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। आपको जींस पैंट के बारे में या छोटा-छोटा नॉलेज चाहिए या छोटा जो सिलाई के लाइन पे जो मशीन लगता है मशीन के बारे में छोटा-छोटा नॉलेज चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेटिंग कर लीजिए। सबसे लास्ट सभी फ्रेंड से मेरा एक ही रिक्वेस्ट है, पानी बचाए और अपना आजू बाजू साफ सुथरा रखे। जय हिंद, जय भारत। अपना ख्याल रखना और अपनों को भी बहुत ज्यादा ख्याल रखना। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।